हेलो गाइज आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है आज हम डारेक्टेड ओफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्क्षिट नमबर 29 करेंगे जो की क्लास 6 की है और सब्जेक्ट है साइंस ये वर्क्षिट 26 ओक्टूबर 2021 की है तो आज ये शुरू करते हैं आज की वर्क्षिट टू गेटिंग नो तब प्लांट देखो क्या कहा गया है ध्यान से समझते हैं हम इसमें यहाँ पर गेटिंग नो तो प्लांट फलार is the most beautiful and colorful part of a plant फलार जो है बहुत ज़्यादा beautiful और क्या होता है colorful part होता है प्लांट का ये क्या करता है ये देखो ये वाला जो portion जहां से स्टैम से जुड़ा होता है इसे हम क्या कहते हैं पैडिकल कहते हैं फलार has four main rolls फलार के अंदर four rolls होते हैं जिसको क्या करते हैं from the stalk starting from the base of the upward फलार में सबसे outer layer outer जो होता है सेपल कहते हैं उसके بعد petals आता है फिर stamen और pistol या कारिकल कहते हैं नाम यादे करेंगी आप सबसे outer layer को क्या कहते हैं सेपल कहते हैं उसके बाद petal आता है फिर stamen आता है उसके बाद पिस्टल आता है, तो एक एक हो हम अच्छे से यहां पर समझेंगे, सबसे पहले क्या कहा गया है, ध्यान से समझते हैं, सबसे पहले है सैपल, यह वाला जो पोर्शन है, ग्रीन कलर का जो पोर्शन है, इसे हम सैपल कहते हैं, सैपल are the green leaf-like structure protecting the bird, they form the outermost role of a flower, एक जो सबसे भारी भाव होता है, वो कोन बनाता है, सैपल बनाता है, और यह क्या करता है, जो फ्लार एक bird के रूप में होता है, कली के रूप में होता है, तो फ्लार की protection करता है, फ्लार के बाद आता है, जो सैपल है, उसके बाद में क्या आता है, पैटल्स, पैटल्स are brightly colored part of a flower फ्लार का क्या है, colored part है, जिसे हम क्या कहते है, petal कहते है, they have good fragrance, उसके अदर अच्छी fragrance होती है, they attract insect for pollination, यह क्या करते है, pollination के लिए insect को attract करते है, they form for the next role for outside, यह क्या है, सैपल के बाद जो second number आता है, वो कौन सा है, petal है, यहाँ पर यह जो colorful आपको pink color का, red color का part दिखाई दे यह सारे जो leaves like structure है, इन्हें हम क्या कहते है, petal कहते है, next हम देखते है, next उसके बाद में है, stamen, stamen the male reproductive part of the flower, flower का male reproductive part है, वो क्या होता है, stamen होता है, each stamen consists a stock called filament and a bag like structure called enter having pollen grains, अब अगर हम इसकी structure देखते हैं, तो इस तरह से इसकी structure होती है, अगर stamen की structure देखो तो इस तरह से ह filament, इस पार्ट को हम क्या कहते है, filament कहते है, जबकि यह जो पार्ट है, इसे हम enter कहते है, और enter के अंदर क्या होते है, pollen grains, ठीक है, यह किसकी structure हो, इस stamen की, अगर हम पिस्टल की बात करते है, तो पिस्टल की structure इस तरह से होती है, ठीक है, अब देखो यह क्या है, female reproductive part है, उसके इसमें क्या होते है, जो यह वाला part है, इसे हम ovary कहते है, तो यह दिखाई दे रहा है, ovary, उसके बाद यह वाला part क्या कहलाएगा, style कहलाता है, यह वाला part क्या कहलाता है, style, और सबसे उपर वाला part क्या कहलाता है, stigma, stigma, style and ovary, अब नाम अच्छे से याद करेंगे, अब हम द slightly colored petal with attract insect in the help of pollinations, reproductive part hai, pollination mein help karta hai, after being pollinated the flower produce seeds, aur flower pollination ke baad mein flower kis mein convert ho jata hai, kya banata hai, seed banata hai, ठीक है, अब देखते हैं, अगे की activity क्या दी गई है, take two different flower from the surrounding and observe its petal and sepal, then try to identify its stamen with the help of the picture show above, slowly remove the petals and stamen from the flower, so that you can clearly see the pistols, record your observation with the help of the given table, okay, देखो, आपको क्या करना है, given table के according आपको क्या बनाना है, यहाँ पर देखना है, कि क्या इसका answer है, देखो, first, क्या खा गया, example या गया है, rose का, अगर हम number of sepal और colors की बात करते हैं, तो number कितनी होंगे, sepal के 5 होंगे, mostly sepal कैसे color का होता है, green color का होता है, अगर हम petals की बात करें, तो petals इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे petals होते हैं, और colored कैसे color, red colors की होते हैं, ठीक, अगर अलग-लग color का rose है, तो अलग-लग color की हो सकते हैं, उसके बाद में, are the sepal joined together and separate, जो sepals हैं, वो अपस में जुड़ी होई हैं, या अलग-लग हैं, तो हम देखेंगे, कि सारी sepals क्या हैं, अलग-लग हैं, stamen, present और absent, stamen, जो है present है, या absent है, तो क्या आजाएगा, present है, और pistol present है, या absent है, तो क्या आजाएगा, present है, इसे तरह से आपको sepals हैं, वो अपस में क्या हैं, जुड़े हुए हैं, तो हम लिख देंगे, joint, उसके लावा, इसके अंदर क्या है, इंडरोशियम भी present होता है, और गाइनोशियम भी, इसके अंदर क्या होता है, present होता है, मतलब कि, pistol भी present होता है, उसके बाद, second example है, lotus का, इसमें, petals कितने है है, five है, sepals कितने है, five है, green color के है, petals कितने है, 10 to 20 है, और pink color के होते है, सारे के सारे आपस में क्या है, joint है, और क्या है, present होते है, इसके अंदर, stamen भी present होता है, और इसके अंदर, pistol भी present होता है, अब हम देखते है, questions, देखो, question number one, क्या है, name the reproductive part of a flower, क्या है, plant का reproductive part, कौन सा ह होता है इसले होता है Q2 विच पार्ट बटार काल करता है क्तिंक डिए आफिफीर अ फ्नॉटेइल को हैं आफिप इंन्सेक्टस दे लूटर्व पराप टॉटेशन वहलो है टूत próxima कौन-कौन help करता है, petals help करते हैं, सिधा petals भी लिख सकते हैं, petals help करते हैं, और stigma help करते हैं, आप इतना चाहें, तो इतना भी अंसर लिख सकते हैं, which part of the plant help in the pollination, petal and stigma भी आप अंसर लिख सकते हैं, question number 4, name the male and female reproductive part, तो male reproductive part क्या हो जाएगा, stamen हो जाएगा, और female reproductive part क्या हो जाएगा, pistol और carpal हो जाएगा, ठीक है, अप लिख देंगे pistol और carpal, next question, देखो, क्या कहा गए, identify the diagram, यह किस तीसका diagram है, अभी हमने समझा, यह diagram किसका है, pistol का है, देखो, इस तरह का, जब भी diagram मनाया न, हमने, तो देखो, यह वाला diagram किसका हो जाएगा, यहाँ पे ovary, यहाँ पे stigma, यहाँ पे style, और यहाँ पे stigma, तो यह diagram किसका है, यह देखो, यह diagram है, pistol का, तो यह थी हमारी आज की worksheet, worksheet को complete करके, अपने teacher को ज़रूद चेक करवाईए, और प्लीज मेरे चैनल को